प्यारे बच्चों, क्लास ट्वेल्थ इंटरमीडिएट परीक्षा 2024, विषय Hindi Elective. पूर्व के वीडियो में हम लोगों ने अंतरा भाग दो के कविता खंड और गद्य खंड के MCQ क्वेश्चन जो ऑफिशियली जारी किया गया है देख चुके हैं। इस वीडियो में हम लोग अंतराल भाग दो के एमसीक्यू प्रश्नों को देखेंगे। अभिव्यक्ति और माध्यम, ये आपका तीसरा पार्ट है जो मैंने हिंदी कोर के साथ बता दिया है। तो Hindi Elective और हिंदी कोर के बच्चों को अभिव्यक्ति और माध्यम एक ही क्वेश्चन विभाग द्वारा जारी किया गया है एमसीक्यू, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो के लास्ट में आपको मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में भी जाके देख सकते हैं। चैनल पर पहली बार है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले और ज़रूरतमंदों को यह वीडियो ज़रूर शेयर कर दे। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। तो अंतराल भाग दो से पहला चैप्टर आपका सूरदास की झोपड़ी। इससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, सूरदास की झोपड़ी के लेखक है, तो इसके लेखक है प्रेमचंद। सूरदास की झोपड़ी किस उपन्यास का अंश है? तो ये है रंगभूमि। सुभागी किसकी पत्नी थी? तो भैरव की पत्नी थी। सूरदास की झोपड़ी किसके द्वारा जलाई गई? तो भैरव द्वारा जलाई गई थी। सूरदास की पोटली किसने चुराई थी? तो भैरव ने ही चुराई थी। चूल्हा ठंडा किया होता तो दुश्मनों का कलेजा कैसे ठंडा होता, यह कथन किसका है? तो ये नायक राम का है। सूरदास की पोटली में कितने पैसे थे? तो पाँच सौ रुपये से ऊपर। भैरव को सूरदास के प्रति उकसाने का कार्य किसने किया? तो जगधर ने। सूरदास को किसके जल जाने का ज़्यादा दुख था? तो पोटली के जल जाने का। खाली स्थान से ज़्यादा दीर्घजीवी और कोई वस्तु नहीं होती, तो इसका यहाँ भरा जाएगा खाली स्थान में आशा। ग्यारह है, सूरदास ने पैसे कैसे जमा किए थे? तो भीख मांगकर। अंधे भिखारी के लिए दरिद्रता इतनी शर्म की बात नहीं जितना धन। सूरदास अपने पुत्र और उसके मित्रों की बात सुनकर इस जीवन को क्या मान लेता है? तो खेल। तो हम सौ लाख कर बनाएंगे, इस कथन से सूरदास के किस चरित्र का पता चलता है? तो हार ना मानने की। तुम खेल में रोते हो, यह बात किसने किससे कही? तो घीसू ने मिठुआ से। सूरदास की अभिलाषाएं क्या थी? तो था पितरों का पिंडदान करना, मिठुआ का ब्याह करना और एक कुआं बनवाना। उपरोक्त सभी हो जाएगा। जगधर की छाती पर सांप क्यों लौट रहे थे?
तो क्योंकि भैरव ने पोटली के सभी पैसे अपने पास रख लिए थे। जगधर कैसा व्यक्ति था? तो लालची व्यक्ति। सूरदास अपनी आर्थिक हानि को जगधर से गुप्त क्यों रखना चाहता था? क्योंकि एक गरीब के पास इतने पैसे होना लज्जा की बात है। झोपड़ी की आग को किस आग के समान बताया गया है? तो ईर्ष्या की आग के समान। अब आपका दूसरा चैप्टर है आरोहण से। तो आरोहण कहानी किसके द्वारा रचित है? संजीव। बस ने रूप सिंह और शेखर कपूर को किस स्टॉप पर उतारा था? तो देवकुंड के बस स्टॉप पर। रूप सिंह कितने सालों बाद अपने गांव वापस लौटा था? ग्यारह साल। रूप सिंह के गांव का क्या नाम था? तो माही। झिझक, अपनत्व और लाज की भावना रूप सिंह को क्यों घेर रही थी? क्योंकि उसे लग रहा था यदि किसी ने उसे पूछा कि वह इन ग्यारह साल उसने क्या किया तो वह क्या जवाब देगा। फिर साथ वाला भी कोई ऐसा वैसा नहीं, शेखर कपूर था। रूप सिंह ने इस कथन का प्रयोग क्यों किया? क्योंकि वह उसके गॉडफादर कपूर साहब का लड़का था, वह आईएएस ट्रेनी भी था। माही किस गांव में पहले पढ़ने वाला गांव है? तो यहाँ हो जाएगा सरघी। लेखक ने महीप का कहानी में किस प्रकार वर्णन किया है? तो आंसर है उड़े हुए नीले रंग की पहाड़ी पतलून और सलेटी स्वेटर पहनने तथा अपने चेहरे पर मासूमियत बटोरे एक छोटी उम्र का बालक। नौवां है धूप की सुनहरी पट्टियों के बीच छाया की स्याह पट्टियां, इस पंक्ति की तुलना किस जानवर से की गई है? तो धारीदार खालवाल से। श्राप की मारी अभागी लेखक ने किस नदी को अभागिन कहा है? तो सुपीन नदी को। तीसरा चैप्टर है आपका बिस्कोर की माटी। तो बिस्कोर की माटी पाठ के लेखक कौन है? तो विश्वनाथ त्रिपाठी। बिस्कोर की माटी पाठ गद्य की कौन सी विधा है? तो ये है आपका आत्मकथा। इस अध्याय में लेखक किसका वर्णन करते हैं? तो अपने गांव का, गांव के प्राकृतिक परिवेश का और गांव के जीवन का। तो आंसर हो जाएगा इनमें सभी। कोइया क्या है? तो फूल। इस पाठ में किसकी ममता स्नेह की बात कही गई है? तो भाई का। विश्वनाथ को माँ का दूध क्यों नहीं मिल रहा था? तो भाई के जन्म के कारण। विश्वनाथ की कौन सी रचना हजारी प्रसाद द्विवेदी पर केंद्रित है? तो ब्योमकेश दरवेश।
लेखक के अनुसार पहली वर्षा का क्या लाभ है? तो फोड़े फुंसी नहीं होती है। विस्फोट की माटी पाठ के अनुसार हिंदुओं के भोज में किस पत्ते का इस्तेमाल किया जाता है? तो सखुआ के पत्ते। कोइया का दूसरा नाम क्या है? तो कुमुद। चौथा चैप्टर है अपना मालवा खाओ उजाड़ू सभ्यता। पहला क्वेश्चन है, अपना मालवा पाठ के लेखक इनमें से कौन है? तो प्रभाष जोशी। प्रभाष जोशी का जन्म दिए गए विकल्पों में से चयन करें तो उन्नीस सौ सैंतीस। लेखक का जन्म कहाँ हुआ था? दिए गए उचित विकल्पों का चयन करें तो इंदौर, मध्य प्रदेश। प्रभाष जोशी ने पत्रकारिता का आरंभ किस संपादक के अंतर्गत किया था? तो राजेंद्र माथुर। प्रभाष जोशी ने अपना पहला अखबार निकाला, उसका नाम क्या था? तो जनसत्ता। अपना मालवा किस विधा में लिखा गया है? तो संस्मरण। त्योहारों के समय मालवा के घर आंगन को किससे लीपा जाता था? तो गोबर से। मालवा में कौन जमा रहता था? तो मानसून। चौमासा किसे कहते हैं? तो बरसात के चार महीने। लेखक ने वैशाली राक्षसी बांध किस नदी में देखा था? तो नर्मदा। पुराने समय में राजा विक्रमादित्य, भोज, मुंज आदि ने पानी का संरक्षण के लिए क्या किया था? तो तालाब का निर्माण, कुआं का निर्माण और बावड़ियों का निर्माण करवाया था। तो उपरोक्त सभी हो जाएगा। उज्जैन जाते समय लेखक को कौन सी नदी मिली? तो सिप्रा। पाठ के अनुसार पूर्व समय में लोग किस कार्य में कुशल थे? तो पानी प्रबंधन। गांधी सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो चंबल। लेखक ने डग डग रोटी पग पग नीर किस संदर्भ में कहा है? तो मालवा की धरती के बारे में। आधुनिक सभ्यता के विकास को लेखक ने क्या कहा है? तो उजाड़ की अपसभ्यता। मालवा की सदा नीरा नदियां बिना बरसात के मौसम में किसका काम करती है? तो शहर के गंदे पानी को ले जाने का। रिनेसा से पहले भारतीय इंजीनियर किस कला में दक्ष थे? तो जल संरक्षण। जनसत्ता अखबार का संपादकीय किस क्षेत्र की ओर झुकाव रखता है? सामाजिक। तो बच्चों।